दोस्तों, आज इस video पे बताएंगे आप घर बैठे बैठे किस प्रकार से Aadhar card के साथ mobile number, email ID link कर पाओगे और अपडेट भी कर पाओगे, किसी भी और mobile number को भी Link कर पाओगे पुराना mobile number को बदल के। उसी के संग आपके घर पे कोई भी पाँच साल की उम्र के नीचे कोई भी बच्चा रहेगा तो नया Aadhaar एनरोलमेंट करना चाहते हो वो भी कर पाओगे किस प्रकार से, आज इस video के अंदर बताएंगे। मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त पार्थ, आप देख रहे थे TECH2.O। Offer जानते और आगे बढ़ते बहुत सारे ऑफर रिलेटेड video इस प्रकार से आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगा। Video अच्छा लगे तो जरूर लाइक कर दीजिएगा, अपने मन में कुछ भी बात रहेगा तो जरूर कमेंट कर दीजिएगा, ठीक है। तो चलिए अभी इस video के नीचे आपको एक डिस्क्रिप्शन पे Link मिल जाएगा जो इंडिया पोस्ट के होगा, भारतीय जो डाकघर होता है तो उधर आपको एक इधर ही Link मिल जाएगा। तो चलिए वो Link पे पहले आ जाते हैं। इस प्रकार से आपको किसी भी ब्राउजर के द्वारा खोल लेना है। Link को टच करेंगे तो इस प्रकार से आपके सामने एक फॉर्म ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो इधर बताया क्या गया है वो भी आपको बता देते हैं। देखिए इधर आपको बताया गया है, देखिए सर्विस रिक्वेस्ट, आपको एक सर्विस रिक्वेस्ट डालना है इंडिया पोस्ट को। तो इंडिया पोस्ट से एक जो सर्विस एजेंट होगा आपके घर पे आएगा और ये जो सर्विस रिक्वेस्ट आपको डालना पड़ेगा, देखिए इधर आपको नेम डालना पड़ेगा, आपका जो नेम होगा तो नेम डाल दीजिएगा। उसके बाद जो आपका एड्रेस होगा एड्रेस डाल दीजिएगा। उसके बाद पिन कोड डाल दीजिएगा, जिस डाकघर से या पोस्ट ऑफिस से आप नज़दीकी डाकघर या पोस्ट ऑफिस है उसका पिन कोड डाल दीजिएगा जो आप एड्रेस पे डालते हो, ठीक है। उसके बाद ईमेल एड्रेस, mobile number और उसके बाद देखिए इधर आपको सिलेक्ट सर्विसेज रहेगा, ठीक है। तो इसके नीचे जाके सिलेक्ट सर्विसेज से आपको इधर देखिए IPPB aadhaar service कर लेना है, जो देखिए नीचे सेकंड पे है, तो ये वाला सर्विस आपको चूज कर लेना है, ठीक है। तो उसके बाद देखिए आपको इधर और भी सिलेक्ट नीचे जो लास्ट वाला ऑप्शन है इसके अंदर आपको दो ऑप्शन दिखेगा, UID child zero से लेकर फाइव इयर्स Aadhaar एनरोलमेंट। जो लोग नया जो बच्चे हैं तो उन लोगों के Aadhaar एनरोलमेंट करना चाहते हैं तो इधर जाके इसको चूज कर सकते हैं। और उसके बाद देखिए और भी एक ऑप्शन है UIDAI mobile email to Aadhaar linking और अपडेट। तो इसके मतलब आप इधर mobile number जोड़ सकते हैं, ईमेल जोड़ सकते हैं, Aadhaar लिंकिंग और आपके जो पुराना mobile number रहेगा वो भी आप अपडेट कर सकते हैं। तो ज़्यादातर लोग यही करना चाहते हैं तो यही आपको चूज कर लेना है, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद आपको देखिए नीचे आपको रिक्वेस्ट ओटीपी ऑप्शन मिल जाता है। आप इधर mobile number डाल दीजिएगा तो उसी नंबर पे आपको एक ओटीपी मिल जाएगा, ठीक है, वन टाइम पासवर्ड मिल जाएगा। तो ये मेरा जो Aadhaar card है पहले से ही जुड़ा हुआ है, तो इसलिए मैं तो इधर आपको करके नहीं दिखा सकते, मगर मेरे पास स्क्रीनशॉट है, स्क्रीनशॉट के द्वारा आपको इधर समझा देंगे। तो चलिए इसके बाद आपको ओटीपी सेंड करना है। जब भी आप ओटीपी सेंड करेंगे इधर इस प्रकार से आपके सामने कुछ इमेज आ जाएगा, ठीक है। तो इसके थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं और आपको दिखा देते, ठीक है। देखिए, और इसके बाद देखिए आपको क्या करना है। इसके बाद जो ओटीपी होगा इधर आपको सबमिट कर देना है। देखिए उसके बाद देखिए जब भी ओटीपी बिठाएंगे, ओटीपी बिठा देने के बाद कुछ टाइम मिलेगा आपको, और कंफर्म सर्विस रिक्वेस्ट, जब भी कंफर्म सर्विस रिक्वेस्ट करेंगे नीचे वाला जो नीला पोस्ट है और रीसेंड ओटीपी करेंगे तो फिर से आपको दूसरा बार ओटीपी मिल जाएगा, अगर पहले बार ओटीपी नहीं मिलता है, ठीक है। तो देखिए उसके बाद देखिए आपको नीचे एक सर्विस रिक्वेस्ट का एक नंबर मिल जाएगा, ठीक है। तो ये जो नंबर है आपको कॉपी करके रख देना है किसी भी जगह पे, ठीक है। तो ये नंबर को कॉपी कर लीजिए या इसको स्क्रीनशॉट कर लीजिए, ठीक है। तो उसके बाद देखिए अभी आ जाते हैं दूसरे पेज के ऊपर। दूसरे पेज के ऊपर जाने के बाद देखिए आपको क्या करना है वो भी आपको बता देते। तो पहले वाले Link के ऊपर आ जाते। Link के ऊपर जब भी जाएंगे ऊपर देखिए आपको एक ऑप्शन मिल जाता है click to track your request, ये Link है, ठीक है, इस ये स्क्रीनशॉट नहीं है। तो इसके ऊपर जब भी इस प्रकार से टैप करेंगे तो आपके पास एक और पेज खुल के ओपन हो जाएगा। इधर आपका जो रिक्वेस्ट नंबर होगा वो भी डाल सकते हैं, और जिस नंबर से, जिस mobile number से आप रिक्वेस्ट डाले थे तो वो भी mobile number भी इधर डाल सकते हैं। और देखिए डालने के बाद आपको क्या करना है, डालने के बाद आपको फेज जो ऑप्शन है इसके ऊपर आपको दबा देना है, ठीक है। तो इधर खाली है तो कुछ भी नहीं दिख रहा है। तो उसके बाद देखिए आपको किस प्रकार से दिखेगा। अब जब भी करेंगे ट्रैक your request के ऊपर जाएंगे तो इधर नंबर डालने के बाद आपका जो पोस्ट ऑफिस है इधर आपको दिख जाएगा बाएं तरफ, ठीक है। एक नंबर देखिए आपका जो पोस्ट ऑफिस का नाम दिख जाएगा। उसके बाद स्टेटस देखिए अभी भी पेंडिंग है, किस दिन पे रिक्वेस्ट किया गया है वो भी आपको दिखेगा। और उसके बाद एक एजेंट आपके घर के एड्रेस पे आ जाएगा और आपको बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन के द्वारा आपका जो नंबर है चेंज कर दिया जाएगा। इस प्रकार से घर बैठे ही आप पूरे प्रोसेस को कंप्लीट कर पाओगे। बच्चा होगा पाँच साल के नीचे वो भी नए एनरोलमेंट कर पाएंगे इस प्रकार से। तो बहुत ही आसान सा प्रोसेस है, जाके तुरंत से तुरंत कर लीजिएगा। आपको ये वेट करना पड़ेगा क्योंकि आपका जो रिक्वेस्ट आप डालते हो तो बहुत सारे लोग एक साथ रिक्वेस्ट डालते हैं, तो उसके बाद जब आपका नंबर आ जाएगा आप इधर आपका स्टेटस भी देख पाओगे और हो जाएगा तो आपके घर पे आके जो एजेंट होगा वो कर देंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से जाइएगा तो आपके लिए आसानी होगा, नहीं तो आप बहुत सारे एजेंट बाहर भी घूमता है, वो लोग ज़्यादा से ज़्यादा चार्ज करते हैं। तो इस प्रकार से जाइएगा तो जो नॉमिनल से चार्जेस होगा सरकारी वेबसाइट पे है वही आपको देना पड़ेगा, ठीक है। आज के लिए तो इतना ही। video अच्छा लगे तो जरूर लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्त के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। Thank you for watching this video, take care, have a good day, bye bye.